अब हम देखते हैं कि जो क्लाइंट्स कंप्यूटर्स हैं, इस केस में हमारा विंडो 10 है, उसको domain में कैसे ज्वाइन करना है। तो सबसे पहले आपने networking सेटिंग्स को चेंज करना है। एड्रेस हमने पता ही है कि हमने एक सौ बहत्तर चौबीस जीरो पॉइंट दस दिया हुआ है और मास्क जो है टू फिफ्टी टू है, पर डीएनएस नहीं था। अब ध्यान रखना 2016 सर्वर जहाँ पे हमने इंस्टॉल किया है उस Computer का जो एड्रेस है एक सौ बहत्तर चौबीस जीरो पॉइंट सोलह है। और जब हम Active Directory को इंस्टॉल कर रहे थे तो वहाँ पे डीएनएस भी बाय डिफ़ॉल्ट इंस्टॉल हो गया था। तो आपने क्लाइंट्स Computer पे जाके क्या करना है, डीएनएस का एड्रेस भर देना है एक सौ बहत्तर चौबीस जीरो पॉइंट सोलह। ध्यान रखना, बहुत टाइम आप ये नहीं भरते हो तो आपके जो क्लाइंट कंप्यूटर्स हैं वो domain को ज्वाइन नहीं कर पाते हैं। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है कि सबसे पहले ज्वाइन करने से पहले आपने क्या करना है, डीएनएस की एंट्री कर देनी है। उसके बाद हम क्या करेंगे, फिर जो जहाँ पे हमने जो Computer का विंडो 10 का नाम वगैरह और वर्क ग्रुप सेटिंग चेंज की थी, फिर वहाँ पे आ जाएंगे हम। वहाँ पे जाके आप देखोगे कि बाय डिफ़ॉल्ट जो हमारा Computer है वो वर्क ग्रुप को बिलोंग करता है। तो हम यहाँ पे क्या कर देंगे, चेंज पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे हम वर्क ग्रुप के बजाय क्या कर देंगे, domain. तो domain स्पेसिफाई कर देंगे एग्जाम्पल डॉट कॉम, क्योंकि हमारे domain का नाम क्या है, एग्जाम्पल डॉट कॉम। अब ध्यान रखना कि हमारे पास ए, कौन हमें परमिशन चाहिए, ऐसे नहीं कि कोई भी Computer domain में ज्वाइन कर लेगा। उसके लिए किसकी परमिशन चाहिए, domain कंट्रोलर के लिए। इसलिए जैसे हम ज्वाइन करेंगे वो हमारे से एक यूज़र नेम पासवर्ड पूछेगा। तो यहाँ पे यूज़र में आपने जो domain कंट्रोलर का एडमिनिस्ट्रेटर है उसका नाम भरना है और उसका जो भी पासवर्ड है वो, क्योंकि सिर्फ जो domain कंट्रोलर का एडमिन है वही अलाउ कर सकता है किसी Computer को ज्वाइन करने के लिए। तो फिर हम ओके कर देंगे। जैसे ही ओके करेंगे तो वो आपको कहेगा कि welcome to example dot com domain, आपने ओके कर देना है। तो वो कहेगा Computer को रीस्टार्ट करना है, तो आपने ओके कर देना है। फिर आपके पास एक बार कंफर्मेशन की आप रीस्टार्ट लेटर करना चाहते हैं कि नाउ करना चाहते हैं, आपने कह देना कि रीस्टार्ट नाउ। अब जैसे ही आप करोगे विंडो 10 रीस्टार्ट हो जाएगी। तो उसके बाद आपके पास ये आएगी कि डिफ़ॉल्ट आपने इस Computer के अंदर लॉगिन करना है लोकल यूज़र के थ्रू के अदर यूज़र के थ्रू। आपने अदर यूज़र की तरह आ जाना है और अदर यूज़र में आपने क्या कर देना है, नन्नू जो भी पासवर्ड था। तो आप देखोगे कि क्या है कि आप लॉगिन कर पा रहे हो। तो इससे हमारा क्या प्रूव हो गया कि भाई ये, जो भी domain का यूज़र होगा वो कहीं से भी लॉगिन कर सकता है, सेंट्रलाइज लॉगिन। तो इसकी हम डेमो देखते हैं अभी।